कोई भी सरकारी अफसर अगर अपनी नौक्री नू पक्केत और ते शड़के किसे प्राइवेट अदार्यां चे जाके अगर नौक्री करना चावे रेटाइर्मेंट तो बात ता उनू अलाउड नहीं है उदे लिए एक कूलिंग अफ पीरियड है जेडा मेंडेटरी है हर एक अफसर नू मनना पाएगा मतलब दो साल तक वो अपनी सरकारी नौक्री शड़के सरकारी अफसरी जेड़िया उनू शड़के किसे प्राइवेट अदारे चे जाके नौक्री नहीं कर साकदा दो साल समा है जेनू कूलिंग अफ पीरियड केंदेया पर जदो इना सरकारी अफिसर्स चो कोई भी रेटाइर्मेंट लेके रेटाइर्मेंट चाहिए नेच्रल ओधी उमर दे या ओधी जौब दे ओ काईदे देनल होवे या विलन्टेरिली अपनी इच्छा दे मताबिको रेटा 60s दे विच, 1970s दे विच उदो इस सोचया ना गया होवे कि ये जड़े अफसर कलास है एक तदी अपनी नौकरी तो वोलन्टेरी रेटाइर्मेंट लेके स्वै इच्छत सेवा मुक्ती लेके पॉलिटिक्स जोईन कर लेगी हफते दे अंदर-ंदर ही आज दी एस वीडियो मीना पहला ही तकरीबन अपनी नौकरी तो रेटाइर्मेंट लेके कमल दा फुल जोईन कीता सिगा एंड होनो बठिंडा तो अपना जड़ा फर्दर अगली पारी या जड़ी ओधी कोशिश कर रहे ने पंजाब सरकार ने इस मुद्धे नौ एकवरी फिर बड़ा बना देता है क्योंकि पंजाब सरकार ने क्या देता है कि जड़ी ओर रेटाइर्मेंट दी एपलिकेशन सी ओ पंजाब सरकार वल्लो हजे एकसेप्टी नी होई और जल्दी तो जल्दी आपनी ड्यूटी जो एमडी लगे होई सी ओएक देपार्टमेंट देवे चो थे द्वारा ज्वाइन करो अपनी ड्यूटी नूँ नहीं ता प्रॉप्रियेट एक्शन जड़ा एदेते लिया जाएगा एकवरी अगर आपा टाइम लाइन नू देखिए ता सिर्फ एक हफते दे वकवे दे जड़ान ही एक आईएस ओफिसर अपनी रिटाइर्मेंट लेके विदिन सत दिना देवेची एक पार्टी जॉइन करके ओदा उमीदवार बन जानदा है तेन अप्रेल नू एएस परमपालकौर जी अपनी वोलंटेरी रिटाइर्मेंट देले जड़ी बेंती है अरजी है पंजाब सरकार को मूव कर देने और महज तिन दिना बाद ही ओ एक होर अरजी मूव कर देने जड़ी सिद्धी केंदर सरकार दा एक मैकमा हैगा जड़ा रिस्पॉंसिवल है आईएस आई पेस जड़े ऑफिसर्स ने इना दियां परतियां देले उना को मूव कर देने और क प्रेस कॉन्फरेंस दे विच ए आईएस ओफिसर एक प्लिटिकल पार्टी नो ज्वाइन नी कर दे आपानो नजरा दे सो बहुत तेजी नाल बापर दा है तेन अप्रैल तो लाके दस ग्यारा अप्रेल तक महज साता थ दिन बन देने इना दिना दे विच ही बहुत एजी अप्लिकेशन मूव हों दियाने और अप्लिकेशन एक थांते नी दो दे होते पहला पंजाब सरकार को उस तो बाद केंदर दे उस डिपार्टमेंट दे को ए अरजी जान दिया है विकास सर्टनली ए आयस ओफिसर दे एक फ्रेंड्स इन हाई प्लेस जो आपा कहने हां उस डिपार्टमेंट दे को एप्लिकेशन मूव कर देती गई होवे और पंजाब दी सरकार नो टोटली बाइपास करन दा सोचया गया होगे एक महिन्ने बाद पंजाब दे सीम ने ओजेडी अप्लिकेशन तेन अप्रेल नो दिती सी ओधे अपना नोटिस कड़िया है कि ओ अस्तीफा जड़ा है हजे मंजूर नहीं किता गया और अपनी वापसी जौब दे जल्दी तो जल्दी करन इस नोटिस दे विच लिख्या गया है कि सब तो पहला था शौटीज है पंजाब दे विच आई-एस ओफिसर्स दी कमी है कामदा बोज जादा है इस करके तुसी अ अपनी जड़ा नहीं जड़ा है और अधे विच्चो इस नोट नामनजूर कर दिता गया अस्तीफे दी और रेटायर्मेंट दी जड़ी ये बेंती सी तीसरा उना ने क्या है कि कितना किते गुम्रा करन वाली जड़ी गल है कि तुसी वलंटेरी रेटायर्मेंट समय तो पह हावेवर चोना दा महाल है और एदे विच्च कोई भी मूव जड़ी है उन्हों आपा प्योर्ली गवर्नेंस दे अंगल तो नहीं देख सकते बिकास एवरीटिंग इस हाइली पुलिटिकल एदे पिच्छे की अगर आप अनलाइज करन दी कोशिश करियें की मकसद हो साकता तो इरे विच्छो तिन मकसदा जड़े बड़े सिद्ध और तौर देनाल निकल दिया एक ताउं पुलिटिकल है कि पुलिटिकली चोट पहुंचान दी कोशिश की किते नॉमिनेशन वाला जड़ा प्रोसेस पंजाब छोन शुरू हो चुका है नॉमिनेशन पर अंदा जो रीजन है जनू मैंनू लगदा है कि मोर इंपोर्टेंटली एक केंदर दी और स्टेट दी जड़ियां दो बिलकुल ही अलग एंड पोजिंग पुलिटिकल पार्टीज दा राज है जिते केंदर दे विच एंड पंजाब दे विच इना दी आपस दे विच एक तरा देनाल वर्चसव दा टक्राब जड़ा इह हो सकता है कि आई-एस परमपाल को और तो वी उपर जड़े होना दे फ्रेंड्स एट हाई प्लेसेज ने जिना दे थू अस्तीफा बहुत छेती देनाल के इंदर तो मंजूर हो जन्दा है ओ टार्गेट दे होन क्योंकि आपा देखिया पंजाब सरकार दे रूरल डेवल्पमेंट फंड नू लाके जड़ा मंडी डेवल्पमेंट फंड हैगा अदालता ने विचे केस चल दे ने जिमें की आडीएफ ता केस आपा एक एक्जम्पल ले सकते हैं जिते वार वार एं मुद्दा भी बन रहा हैगा कि पैंती सौ क्र जड़ा है कि इंदर दी सरकार पंजाब दा नहीं दे रही ओवी एक होंड लीगल तरीक के देनाली चल रहा है सो ए सेंटर और स्टेट दी एक तरहां दी खिचो तान दे विच इस नू लेके आउन दी कोशिश है तांकि ए इलेक्षनां तो ब्यांड भी जाके इस मैटर जिम्मेवारियां ते पावरां दा टक्राव बनाके पेश कीता जा सके एवी हो सकता प्यूर रीजन कि पंजाब चे जिस्तरा चोना दा महौल है सिर्फ और सिर्फ पगवंतमान अपनी पावर दखान दी कोशिश दे विचे ही ए जड़ा नोटीस है इनू जारी कीता गया हो नाल ही एक प्रस्पेक्टिव तो देखना बहुत जुरूरी है कि आमातमी पाटी दे सुप्रीमों अर्विंद केजरिवाल दा जिसतरा उनों अरेस्ट कीता गया है और हजे तक जेल दे विच है चोन पर चार दे विच उना दी तरम पतनी जुरूर उत्रे होईने पर पाट अर्विंद केजरिवाल नों फसाही रखन दिया कोशिशानी हो सकदा ओदी रिटेलियेशन पंजाबी सरकार जेडिया आमातमी पाटी दी सरकार आओ देरी होई पर देखना होगा कि इस केस दे विच अग्ये बंदा की है इस केस की ऑप्शन्स ने हो सकदा कि एक लीगल फा यहां तीसरी ऑप्शन एही है कि पगवंतमान दुबारा इस मैटर दे उते यू टर्न मारनगे क्योंकि पहला लाय होए कई फैसले आं दे उतों जड़े काली दे विच नी जख रेक्शन दे विच लाय हूं दे सी ओ देते यू टर्न मारी ही मारी है इस परमपाल कोर दुबारा लायम लाइट दे विच ने इते थैंक्स टू एफर्ट ऑपगवंतमान जेडिया एननी लेट निकल के अपने सामने आओ दिया ने इस वीडियो नो मैं उसे पॉइंट ते खतम करांगे जितों स्टार्ट कीता सी कि कोई आईएस IPS ओफिसर जदो कोई प्राइवेट ऑर्गिनाजेशन जवाइन करता है तो ओदेली दो साल दा छुटी दा पीरियड बहुत जरूरी है कुलिंग आफचे नो पीरियड क्या जानदा है पर पॉलिटिक्स जवाइन करन लगे एहो जया कोई भी शर्त जड़िया हो सरकारवलो नहीं और एहो ज किसे भी मैनिफेस्ट हो देविच कुछ भी नजर नहीं हो दा सो मोर ब्यूरोक्रेट्स विल टर्न तू पॉलिटिक्स क्यूंकि चाहे ब्यूरोक्रेसी एक स्क्योर नौकरी जरूर है गी है पर जड़ी पॉलिटिक्स या इदेच जादा कृष्मा एंड जादा फेम इन्व पॉलिट कृष्मा भी थैंक्यू सो मच फोट पॉचिंग की जड़ी किया है इंदॉ जातो जुएं कर लो नहीं आपर कारवाह होगी जो कारवाह उन ने करनी है वो कर सकते हैं जुएं मैं नहीं करने वाली नाही मेरा जाय करना बगता है क्यूंकि मैं रिटार हो जुकी हु मुझे Central Government ने रिटायर कर दिया है अब कारवाई उनको जो लगती है वो कर सकते हैं बाकी जो मैं इलेक्शन लड़ने जा रही हूं उस पर इन बातों का कोई असर नहीं है मैं अपना nomination paper फाइल करूँगी और election लड़ूगी जो कारवाई उनको करनी है वो लग से करते रहें जो उनकी मर्दिया है वो करते रहें उन्होंने कहा भी पंजाब केटर के हैं यह पंजाब सरकार से पहले मंजूरी लेने थे और जो आपने documentaire सुनको दिये हैं वो आपके mail ने कहा है क्या mail ने कहा रहा है क्योंकि आपने बोला है मेरी माता बज़ुगा है मैं उनके लिए सेवा प्लेन्स हैं, ये भी साथ एक लाइन लिकी है, तो अब मैं उस प्लेन के अनुसार अपनी इवेशन कर रही हूँ, वैसे भी रिटाइर्ए बंदा कुछ करे कुछ ना करे, उसका सरकार से कोई मतलब नी होता, मैं सरकार ऐसे सारी हूं और जो सकाना मैंना सरका की गुलाम नहीं हूँ मैं कल को अमेरिका भी जा सकती हूं तो सरकार मुझे रोकेंगी कि आप वहां क्यु पुदे ड़े गए जब मैं रिटायरी हो चु की ही झाल का मेरे सब मतलब क्या एक मैं क्या कर रही हूं